हलो फ्रेंट्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Legal Help in Hindi में फ्रेंट्स आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि हमें चेक लेते और देते समय किन किन बातों का दिहान रखना चाहिए चेक लेते और देते समय वो आठ गलतियां कौन कौन सी हैं जो की अक्सर हो जाये करती है कैश के अलावा पेमेंट के बहुत से आप्शन आज हमारे पास मौजूद हैं अगर आप चेक से लेंदेन करना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए क्योंकि जल्द बाजी में चेक के साथ कई लापरवाई और नुकसान हो जाते हैं इसलिए ये जरूरी है कि आप सावधानी से काम करें तो चलिए आज के इस टॉपिक में हम जानते हैं कि चेक से ट्रांजिक्शन करते वक्त हमें किन किन गलतियों से बचना चाहिए तो शुरू से आखिर तक जुड़े रही है इस वीडियो के साथ सबसे पहले बात करते हैं M.I.C.R. कोड का नुकसान होना चेक पर सबसे नीचे जो नंबर मौजूद होता है सफेद पट्टी पर M.I.C.R. कोड होता है जब भी चेक का इस्तेमाल करना चाहिए तो ध्यान रखना चाहिए इस M.I.C.R. कोड को किसी तरह कर नुकसान न पहुँचे चेक साइन करते वक्त या किसी दूसरी वचा से इस डिटिल को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए दूसरा आता है अमाउंट बनने के बाद ओबलिक का साइन न डालना चेक में शब्दों और अंकों में अमाउंट डालने के बाद उसके पीछे ओबलिक का साइन बनाना बहुत जरूरी होता है शब्दों में ये साइन लगाने से पहले ओनली लिख देना ही बहतर रहता है उधारन के तोर पर अगर आप 20,000 ओनली और 20,000 ओनली साइन करके बाद को दर्शाते हैं तो आपने जो अमाउंट भरा है वो इतने तक ही सीमित हो जाएगा अगर ओबलिक साइन नहीं लगाते हैं तो कोई भी इस अमाउंट को और ज़्यादा बढ़ा सकता है तीसरी गलती होती है चेक डेट ना डालना चेक उस पर डाली गई डेट यानि की तारीक के बाद 3 महीने तक ही वैलिट रहता है यानि इसे किसी टाइम में डिपॉजिट या फिर विड्रॉ किया जा सकता है इस टाइम के बाद ऐसा करने पर चेक आपके काम नहीं आता और आपको नुकसान जहिलना पड़ता है इसलिए जब भी आप किसी को आगे की डेट से पेमिंट करें तो इस बात का ध्यान रखें साथ ही इस पर तारीक डालने में आगर कोई गलती हो जाए तो उसे ओवर राइट करने के बज़ाए दूसरे चेक का इस्तेमाल करना ही बहतर रहता है डेट के साथ दूसरी डेटेल में गलती होने पर नई चेक इस्तेमाल करना ही ठीक रहता है चौथा आता है शब्दों और फिगर्स के बीच ज़्यादा स्पेस देना जब भी किसी को चेक से पेमेंट करें तो नाम और अमाउंट को लेकर शब्दों और फिगर्स के बीच ज़्यादा स्पेस देने से बचना चाहिए ज़्यादा स्पेस नाम और अमाउंट में छेड़-छाड़ होने की गुंजाइस पैदा कर देता है इसके अलावा चेक कर लें की जो अमाउंट आपने शब्दों में भरा है वही अमाउंट फिगर में यानि की अंको में भी होना चाहिए आपका बैंक चेक को तभी स्विकार करेगा जब दोनों तरह से अमाउंट मैच होगा वरना चेक रिजेक्ट कर दिया जाएगा पांचवी गलती होती है अकाउंट पेई और बियरेर चेक में अगर आप सीधे किसी के बैंक अकाउंट में पेमिंट करना चाहते हैं तो चेक पर अकाउंट पेई जरूर डाले ये साइन चेक के लेफ्ट बाई यानि की टॉप कॉर्णर पर डबल क्रॉस लाइन के बीच एसी पेई लिखकर बनाया जाता है इस साइन से चेक का पेमिंट सीधा बैंक अकाउंट में होता है इसे तुरंत विड्रॉर नहीं किया जा सकता इसका सबसे बड़ा फाइदा ये होता है कि चेक खोने की कंडिशन में कोई जालसाज वेक्ति खुद को टारगेट परसन बता कर इसके बदले कैश नहीं ले सकता एकाउंट पेई करते समय आपको चेक के राइट साइड में लिखे बेरर को काड़ देना चाहिए वहीं अगर चेक कैश कराने के लिए दे रहे हैं तो लेफ्ट आफ कॉर्णर पर एकाउंट पेई साइन को नहीं डालना चाहिए चटी गलती आती है आपके बैलेंस से ज़्यादा अमाउंट को भर देना चेक से पेमिН करते वक्त पहले अपने बैंक एकाउंट के बैलेंस को चेक कर ले और उसके बाद ही चेक को भरे अगर बैलेंस से ज़्यादा अमाउंट भर दिया है तो चेक बाऊंज हो जाएगा और आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी इस वक्त चेक बाउंस पर पेनल्टी 500 रुपे प्लस GST तक है साथवी गलती आती है सिगनेचर पर ध्यान न देना जब भी चेक साइन करें तो याद रखे कि आपको वैसे ही साइन करने होते हैं जैसे आपने उस ब्रांच के रिकॉर्ड में दे रखे हैं कई लोग अलग अलग बैंकों के लिए अलग अलग साइन रखते हैं अगर आपने भी ऐसा किया हुआ है तो साइन करते वक्त आप ये ध्यान रखें वरना आपका चेक रिजेक्ट हो सकता है बात करते हैं आठवी और आखरी गलते की चेक की डिटेल अपने पास ना रखना जब भी किसी को चेक देते हैं तो उसकी डिटेल और उसके नमबर एकाउंट का नमबर, अमाउंट और डेट जरूर नोट कर ले ये इंफोर्मेशन चेक कैंसल करने की जरूरत पढ़ने पर आपके काम आ सकती है तो फ्रेंस ये था आज का हमारा वीडियो चेक डिटेल्स के उपर उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करिए शेयर करिए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिये गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मच